चलो मेरे साथ साथ तुम लोग 38 नंबर क्वेश्चन को पढ़ो। 38 नंबर क्वेश्चन क्या है? The following is receipt and payment account of City Club for the year ended 31 March 2023। देखो, सिटी क्लब का रिसिप्ट एंड पेमेंट acoount दे रखा है, सिटी क्लब का रिसिप्ट एंड पेमेंट acoount दे रखा है। क्या क्या है? टू बैलेंस 1 अप्रैल को दे रखा है, सब्सक्रिप्शन दे रखा है, लाइफ मेंबरशिप फी दे रखा है, सेल ऑफ स्क्रैप दे रखा है, interest on sports fund, sports fund पे इंटरेस्ट भी दे रखा है। आगे कहता है affiliation fee to be Pradesh club, Pradesh club को एफिलिएशन फी दिया हुआ है, फर्नीचर दिया हुआ है 1 अक्टूबर को, स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस दिया हुआ है, सन्ड्री एक्सपेंसेस दिया हुआ है, बैलेंस शीट दे रखा है, कैश का क्लोजिंग बैलेंस और कैश का ओपनिंग बैलेंस दे रखा है तुम्हारे पास। एडजस्टमेंट में कहा है the club has 1600 member, each paying annual subscription of rupees 10. Subscription of rupees 450 are still in arrear for 2021 to 22. Life membership fee are to be transferred to capital reserve. Sports expenses are to be met out of the sport fund. कहा स्पोर्ट्स का जो एक्सपेंस होगा वो स्पोर्ट्स फंड से क्या होगा, काटा जाएगा। On 1 April 2022 the club assets and liability including furniture 2000, sports fund and 10% sport fund investment 30,000 each, provide depreciation on furniture at the rate 20% per annum and prepare income and expenditure account for the year ended 31 March 2023 and balance it as on that date. तुमको क्या कहा है, 31 मार्च 2023 को खत्म होने वाले वर्ष के लिए दो चीजें बनाना है, एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर acoount और दूसरा बैलेंस शीट। राखी, अरे बाबू सोना
तो ये पूछी है, ये बोली है।
ध्यान दो इधर। चलो तुम क्या हंस रहा है?
तो ये पूछ रही है, बोल रही है, ये पूछ रही है काम के फादर क्या नाम है।
देखो इधर कहा ये साल खत्म कब हो रहा है? 31 मार्च 2023 को खत्म हो रहा है। तो शुरू कब हो रहा होगा? 1/4/2022 को खत्म हो रहा होगा, नहीं सॉरी शुरू हो रहा होगा। ये तुम्हारा पिछला साल है और ये अगला साल है, राइट। हमें क्वेश्चन ने कहा है कि आप 31 मार्च यहां पे हमको बैलेंस शीट बना के दिखाओ और इस साल का हमको इनकम एंड एक्सपेंडिचर acoount बना के दिखाओ। यही दो चीजें मांगा है। देखो पहला पॉइंट है, कोई भी क्वेश्चन तुम अगर अच्छे से समझ के पढ़ लिया तो 90% समस्या तुम्हारा ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा, अगर क्वेश्चन समझ लिया तब। तो कभी भी जब क्वेश्चन को पढ़ते हो, नहीं समझ में आया तो दोबारा पढ़ो, तिबारा पढ़ो, हिंदी में पढ़ो, इंग्लिश में पढ़ो, कोशिश करो कि क्वेश्चन को पहले अच्छे से समझ लो, उसके बाद जो तुमसे मांगा गया है वो बनाना स्टार्ट कर दो, अपने बन जाएगा क्वेश्चन। किसी क्वेश्चन को देख के ये अंदाजा मत लगाओ कि अरे बड़ा क्वेश्चन है नहीं बनेगा, बहुत सारा पॉइंट दे दिया है नहीं बनेगा, ऐसे मत करो। एक एक पॉइंट को डील करो आराम आराम से। पहली बार थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, फिर रिवीजन करोगे तो उससे कम समय लगेगा। अब तुमको क्या कहा है बनाने, income and expenditure account for the year ended 31 March 2023। और बनाना है क्या, balance sheet as on 31 March 2023।
यहां क्या लिखते हैं? Liability, amount, assets, amount. यहां पे क्या लिखते हैं? Expenditure, amount, income, amount. ठीक है, हम लोग शुरू कहां से करेंगे? एडजस्टमेंट से। कहां से शुरू करेंगे? तो पहला एडजस्टमेंट का पहला पॉइंट पर हो,
The plus है 60।
पहला पॉइंट पर हो, क्या कहता है? कहता है कि क्लब के पास 1600 मेंबर है। कितना मेंबर है? इस क्लब के पास जो टोटल मेंबर है वो कितना है? 1600 गुने 10 रुपए एक मेंबर देता है। तो भाई इस साल कितना इसको पैसा इनकम होना चाहिए? इसको इनकम इस साल टोटल होना चाहिए 16,000। नहीं, कितना होना चाहिए? 16,000 होना चाहिए। ठीक है, है ना? इसके अनुसार क्या होना चाहिए? 16,000। आगे क्या कहा है सब्सक्रिप्शन के बारे में? एक और शब्द कहा है एडजस्टमेंट में, कहता है सब्सक्रिप्शन ऑफ रुपीज 450। हेलो, कहा subscription for 450 are still arrear for 2021 से 22। बताओ 21 से 22 कौन साल की बात कर रहा है? यहां की बात कर रहा है नहीं? कहा अभी भी यहां का पैसा बकाया है। कितना? कहां पे बकाया होगा? यहां पे कि यहां की बात कर रहा है? ये यहां पे पहुंच गया है, कह रहा है यहां पे अभी भी पिछले साल का पैसा बकाया है, यहां का पैसा आज भी बकाया है, आउटस्टैंडिंग है। कितना? नहीं, यही बात कहा है। समझ में आ रही है बात? डाउट किसी को नहीं? चलो अब जरा सब्सक्रिप्शन के बारे में और क्या कहा है सो सुन लो। क्वेश्चन में कहा है रिसिप्ट एंड पेमेंट ACCOUNT में, ध्यान से सुनो, कहा है टोटल सब्सक्रिप्शन मिला है, जो रिसीव हुआ है सब्सक्रिप्शन वो हुआ है कितना? 16,500। कितना रिसीव हुआ है?
16,500। लेकिन कह रखा है कि सुनो, इसमें 500 रुपया जो मिला है, इसमें से 500 मिला है कब का? कब का? पिछले साल का। कितना? 500 मिल गया। कितना मिल गया? 500 मिल गया पिछले साल का, और बाकी भी रह गया 450। तो मैं तुमसे पूछना चाहता हूं कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि यहां पे इस साल का कितना बाकी होगा? नहीं, पिछले साल का 500 इस बार मिल गया, अब फिर भी बाकी रह गया 400। तो इसका मतलब यहां पे बाकी होगा आउटस्टैंडिंग पिछले साल वाला कितना? इस बात में किसी को डाउट है? बोलो, किसी को डाउट है? नहीं डाउट है? चलो अगले पॉइंट पे पहुंचो। कहता है कि 2022 से 23 15,000 मिला इस साल का, इस साल का, इस साल का कहता है भैया मिला कितना? कहता है 15,000। इस साल का कितना मिला? मिलना कितना चाहिए था इस साल में? इसका मतलब है 1,000 रुपया अभी भी बकाया होगा इस साल का। नहीं, इस साल का अभी भी करंट ईयर का, ये वाला था पिछले साल वाला 2021 से 22 वाला, और 2021 22 से 23 वाला आउटस्टैंडिंग अभी भी है कितना? 1,000। इस पॉइंट में किसी को डाउट है कि समझ में आ रहा है? आ रहा है समझ में? बोलो, डाउट किसी को नहीं। अगला पॉइंट क्या कहा इस क्वेश्चन में? कहा 2023 से 24 का 1000 एडवांस मिल गया। नहीं, यानी कि ये जो मिला है टोटल, इसमें अगले साल का भी पैसा है कितना, है ना? तो इसका मतलब यहां पे एडवांस भी होगा कितना? यहां पे एडवांस दिख रहा होगा कि अगले साल का पेमेंट हो गया है, है ना? इसमें किसी को डाउट है? तो टोटल अगर आउटस्टैंडिंग देखोगे तो ये दोनों मिला के हो जाएगा कितना? 1450, है ना? किसी को डाउट है?
अब सुनो, हमने तो ये समझने के लिए बना लिया, अब जब दिखाएंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर में और बैलेंस शीट में, तो हमको सिर्फ इसी बात से मतलब है कि इसमें क्या जाना चाहिए, और हमको कोई मतलब नहीं है। हमने तो ये सारा समझने के लिए बनाया है, इतना तामझाम किया है, है ना। अब हमें जरूरत क्या है? हमें जरूरत है कि भाई इनकम कितना हुआ, बाय सब्सक्रिप्शन ACCOUNT में जाना कितना चाहिए। एक्रूअल कॉन्सेप्ट कहता है कि इस साल में इनकम कितना होना चाहिए वो दिखाओ, मिला कितना नहीं मिला हमको उससे कोई मतलब नहीं। तो इस साल का इनकम होना चाहिए था 16,000 रुपया, तो हम दिखा देंगे 16,000। नहीं, बैलेंस शीट हम लोग बना रहे हैं यहां पे, तो हमको मतलब है कि यहां पे एसेट्स और लियाबिलिटी कितना है वही दिखाएंगे, बाकी यहां क्या है नहीं है हमको उससे क्या मतलब है, कोई मतलब है क्या? नहीं ना, मतलब है। तो यहां पे बताओ ये जो आउटस्टैंडिंग है वो क्या है हमारा एसेट्स है, तो हम दिखाएंगे एसेट्स में आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन ACCOUNT कितना, 1450 है ना। एडवांस सब्सक्रिप्शन भी है कितना, तो एडवांस क्या होता है, तो यहां पे दिखाएंगे लियाबिलिटी में एडवांस सब्सक्रिप्शन ACCOUNT कितना। किसी को डाउट है क्या? कोई है जिसको डाउट है? अरे बेहुदा, अभी भी अगर डाउट होगा तो कहीं नहीं समझ में आएगा, खोइचा छोरा छोरा के बताए नहीं बताए क्या? हाँ चलो, तो ये पॉइंट समझ में आया पहले? किसी को डाउट यहां पे नहीं? अगले पॉइंट पे बढ़े, अगले पॉइंट पे बढ़े। चलो अगला पॉइंट क्या है एडजस्टमेंट का? अगला पॉइंट कहता है कि life membership fee are to be transferred to capital reserve. क्या कहा? लाइफ मेंबरशिप फी को आपको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देना है। नहीं, चेक करो लाइफ मेंबरशिप फी कितना है, चेक करो। कहा लाइफ मेंबरशिप फी कितना है, 12,000। तो कहां लिखे? लायबिलिटी में हम लोग लिखेंगे लाइफ मेंबरशिप फी, ठीक है, या इसको कैपिटल रिजर्व भी लिख सकते हैं, ठीक है। कितना? 12,000। क्लियर है? लिखना एक्चुअली कैपिटल रिजर्व ही लिखना चाहिए, मैंने तुम लोगों को समझाने के लिए लिख दिया, ठीक है। चलो आगे बोलो।
आगे क्या है, कहता है sports expenses are to be met out of the sports fund. सुन लो ध्यान से, क्या कहा कि स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस जो है वो हम स्पोर्ट्स फंड से खर्च करेंगे। कहां से खर्च करेंगे? स्पोर्ट्स फंड से। तो इसको मैं मिटा दूं क्या? मिटा दूं? हम स्पोर्ट्स फंड का ट्रीटमेंट अभी करेंगे। हाँ, क्या कहता है कि स्पोर्ट्स का जो खर्चा होगा उस खर्चे को हम लोग कहां से, उसके फंड में से करेंगे। ठीक है, क्या क्या दिया हुआ है चलो देखते हैं। कहता है कि on 1 April 2022 the club assets and liability include furniture, कितना?
2000.
2000, स्पोर्ट्स फंड। अच्छा, कहा यहां पे, यहां फर्नीचर है कितने का? 2000 का। नहीं, आगे क्या कहा? कहता है कि स्पोर्ट्स फंड भी है इसके पास, कितना? And 10% sports fund investment, कितना? कहा इसके पास दोनों चीज है, स्पोर्ट्स फंड है कितना? 30,000 और 10% स्पोर्ट्स फंड है कितना? 30,000, दोनों चीज। अच्छा मुझे ये बताओ, ये जो स्पोर्ट्स फंड है, जो आया होगा स्पोर्ट्स फंड, वो तो मेरे लिए लायबिलिटी है नहीं, लेकिन मैंने 10% कमाने के लिए उस फंड को कहीं लगा दिया तो मेरा एसेट्स है, वो हमारा क्या है? एसेट्स है। किसी को डाउट नहीं ना? चलो आगे क्या कहा, आगे क्या कहा?
So by depreciation at 20%.
अच्छा, इसके बाद डेप्रिसिएशन का चर्चा है, तो पहले तो हम इस पे चर्चा कर लो। पहले देखो तो क्या क्या लिखा हुआ है, पहले ये देखो। कहता क्या है कि स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस हुआ है कितना? 2500। ध्यान से सुनो, स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस हुआ है कितना? तो पहले तो हम इस पॉइंट को डील करते हैं, रे लड़का, इस पॉइंट को हम पहले डील करते हैं, ये तुमको परेशान करेगा।
ठीक है, क्वेश्चन ने इसके बारे में क्या कहा, इससे रिलेटेड क्या कहा? कहा इस साल के दौरान स्पोर्ट्स का एक्सपेंस हुआ कितना? 2500 नहीं, कितना? एक बात और कहा, कहा कि इंटरेस्ट मिला 2000। कितना मिला इंटरेस्ट? 2000। नहीं समझ रहे हो? अब मैं तुमसे पूछना चाहता हूं कि हमारा जो स्पोर्ट्स इन्वेस्टमेंट है ये वाला, इस पे पूरे साल का 10% के रेट से आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए इंटरेस्ट? तो 10% आना चाहिए, कितना आना तो चाहिए था 3000, आया है कितना? इसका मतलब जानते हो, इंटरेस्ट अभी बकाया भी है यहां पे, इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग है कितना? ये बात समझ रहे हो? ये बात समझ में आ रहा है? डाउट किसी को नहीं ना? डाउट है बोलो ना। नहीं डाउट है। अच्छा मुझे ये बताओ कि तुमको पता है कि अगर कोई पैसा हमारे पास स्पोर्ट्स या कोई भी फंड है उसमें अगर इंटरेस्ट आता है तो हम ऐड कर देते हैं किसमें? उसी फंड में ऐड कर देते हैं, और खर्चा होता है तो उसी में से प्लस कर देते हैं। नहीं करते हैं कि नहीं करते हैं? तो मुझे ये बताओ कि ये जो खर्चा है वो तो इसी में से होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं? निश्चित रूप से वो इसी में से खर्चा होना चाहिए। तो तुम अगर देखोगे तो पता चलेगा कि भाई हमारे पास यहां पे अगर ये स्पोर्ट्स फंड है 30,000 रुपया और 2,500 खर्चा हो गया इसमें से, तो बचेगा कितना?
27,500।
यहां पे बचेगा 27,000 नहीं, और इसमें इनकम हुआ होगा कितना? इनकम हुआ होगा 3,000। कितना हुआ होगा पूरे साल का? कितना? 3,000। नहीं, तो कितना हो जाएगा टोटल? 30,500। यहां पे हमारा स्पोर्ट्स फंड दिखना चाहिए कितना? 30,500। नहीं बोलो यस और नो। और हमारे पास स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट कितना है? 30,000 है ना। तो हम जब दिखाएंगे यहां पे तो यहां दिखाएंगे क्या? स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट कितना हमारे पास ये 30,000 है, नहीं है ना। और हमारे पास स्पोर्ट्स फंड कितने का हो जाएगा? नहीं देखो, पहले था हमारे पास 30,000 का स्पोर्ट्स फंड कितना है? 30,000 का, प्लस इंटरेस्ट आया इसमें कितना, तो हो गया कितना? 33,000। इसमें से खर्चा घटा देंगे कितना, तो बचेगा कितना? 30,000। तो ये जाएगा कितना? 30,500। नहीं जाएगा कि नहीं? उसके बाद हमारे पास अभी भी आउटस्टैंडिंग है, कितना आउटस्टैंडिंग है? 1,000। तो ये हमारा एसेट्स है कि लियाबिलिटी? एसेट्स है। तो हम दिखाएंगे यहां पे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितना? 1,000। क्लियर है? डाउट किसी को नहीं ना? डाउट है? चलो अगले पॉइंट पे चलो। Provide depreciation on furniture 20%। कहता है फर्नीचर पे डेप्रिसिएशन चार्ज करो कितना? 20%। तो फर्नीचर हमारे पास कितना है? 2000। क्या और कोई इंफॉर्मेशन दे रखा है फर्नीचर के बारे में? चेक करो। 1 अक्टूबर को खरीदा भी है नहीं, तो अक्टूबर होगा कहां?
6 महीने बाद।
चेक कर लो।
6 महीने।
ये तो अप्रैल है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। यहां पे 1 तारीख को कितने का खरीदा है? नहीं, तो टोटल यहां 2000 प्लस 3000, फर्नीचर यहां पे दिखना चाहिए कितना? 5000। लेकिन कहता है इस पे डेप्रिसिएशन भी चार्ज करो कितना? 20%। तो ये 2000 वाले पे तो पूरे साल का होगा,
Yes sir.
तो 2000 का 20/100 बराबर कितना? 400। और ये इस पे कितने दिनों का? 6 महीने का। तो 3000 का 10% निकाल दे, अरे आधा ही निकालेंगे ना, तो वैसे भी कर दो या वैसे भी कर दो, तो कितना आएगा? तो टोटल कितना हो गया? तो डेप्रिसिएशन इसमें से 700 कम हो गया तो बचेगा कितना? 4000। तो डेप्रिसिएशन तो हमारा खर्चा है, तो जाना चाहिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। क्या लिखेंगे? टू डेप्रिसिएशन। इसमें कई आइटम पे डेप्रिसिएशन है, तो इस पे तो 700 है। फर्नीचर कितना दिखाएंगे? फर्नीचर ACCOUNT कितना? 4300। क्लियर है? और आगे क्या कहा? और तो कुछ नहीं है। अब चलो हम देखते हैं ओपनिंग बैलेंस कैश का दिया हुआ है, क्या जाएगा इसमें? नहीं जाएगा। सब्सक्रिप्शन का ट्रीटमेंट हो गया, लाइफ मेंबरशिप फी का हो गया, सेल ऑफ स्क्रैप हमारे लिए क्या है? इनकम, तो बाय सेल ऑफ स्क्रैप कितना? कबाड़ी के बेचने से पैसा है, राइट। उसके बाद क्या है? इंटरेस्ट ऑन स्पोर्ट्स फंड, इसका ट्रीटमेंट हमने कर दिया। आगे क्या है? By affiliation fee to be, सुनो एफिलिएशन फी दिया तो ये तो हमारे लिए खर्चा है, टू एफिलिएशन फी कितना? 1000। उसके बाद क्या है? फर्नीचर का हो गया, स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस हो गया, सन्ड्री एक्सपेंसेस, तो टू सन्ड्री कितना? 15,200। उसके बाद क्या है? ये तो जाएगा कैश ACCOUNT कितना? हाँ, और कुछ है क्या? नहीं है। चलो इसको बैलेंसिंग करो। ज्यादा किस साइड है? हाँ, इधर ज्यादा है, दोनों साइड सेम ही आ रहा है। अच्छा, ये डेप्रिसिएशन तो लिखवे नहीं किया, इस साइड ज्यादा है कितना? 16,900। यहां भी होना चाहिए 16,000। देखो आमदनी कम है और खर्चा, तो क्या होगा? डिफिसिट। तो बाय Deficit balancing figure कितना समझ में आ रहा है? ये 700 कैपिटल फंड में से क्या होगा, जो भी आएगा उसमें से लेस होगा 700 डिफिसिट, है ना। अब बैलेंस शीट का टोटल देखो कितना हो रहा है, इधर बताओ कितना हो रहा है, 50,700, यहां भी होना चाहिए 50,000। बैलेंसिंग फिगर कैपिटल फंड कितना आ रहा है, 7,000, यहां लिखे 7,950, इसमें से 700 लेस करो, ये आ रहा है टोटल। क्लियर? डाउट किसी को? इसको उतारो।